Sonakshi की शादी को लेकर Shatrughan Sinha और उनके परिवार की बहुत सारी चर्चा रही मीडिया में। ये भी कहा गया कि Shatrughan Sinha बेटी की शादी से खुश नहीं है। इस बात का भी खुलासा हो गया कि sonakshi के भाई भी इस शादी में शामिल नहीं हुए। लेकिन अब फाइनली अपने परिवार को लेकर मीडिया में जो बातें चल रही है, इस पर Shatrughan Sinha ने रिएक्ट किया है और ये भी कहा है कि उनके परिवार के बारे में जो शख्स बातें फैला रहा है वो शख्स कौन है, इसकी जानकारी Shatrughan Sinha को है। Shatrughan Sinha जो रिसेंटली हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हुए हैं, उन्होंने डिस्चार्ज होने के बाद मीडिया से बात करते हुए कहा, मुझे पता है मेरे परिवार के बारे में ये बातें कौन कर रहा है। मुझे ये भी पता है कि मेरे सर्जरी के बारे में तक मीडिया में बातें आई। सर्जरी के बारे में तो मैं इतना ही कहूँगा कि खामोश, क्योंकि मेरी सर्जरी हुई है और मुझे ही नहीं मालूम है। और जहाँ तक बात है उस शख्स की, जो शख्स मेरे परिवार को लेकर मीडिया में बातें कर रहा है, तो उसके बारे में भी मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, क्योंकि वो एक वेलविशर है और वो हार्म नहीं पहुँचा रहा है। Shatrughan Sinha ने कहा कि मेरी उम्र साठ की हो गई है और अब शरीर उतना एक्टिव नहीं रहता है। पहले मैं इलेक्शन कैंपेन में बिजी था और उसके बाद मेरी बेटी की शादी, इन सब चीज़ों के बीच मैं आराम नहीं कर पाया। अब वो टाइम नहीं रहा कि मैं तीन-तीन शिफ्ट में काम करूं। अब मुझे आराम की ज़रूरत है, थोड़ा स्लो डाउन करने की ज़रूरत है। कुछ इस तरह से Shatrughan Sinha ने बात कही है। उन्हें पूरी जानकारी है कि परिवार को लेकर मीडिया में कई बातें चल रही है, लेकिन वो चुप इसलिए है क्योंकि जो शख्स ये बातें फैला रहा है वो उनका वेल विशर है। अब Shatrughan Sinha की इस बात को सुनकर लोगों को लग रहा है कि कहीं ये वेल विशर salman khan तो नहीं, क्योंकि sonakshi की शादी में और करियर में salman का बहुत बड़ा हाथ है। जहां sonakshi को फिल्म इंडस्ट्री में लॉन्च salman khan ने किया, वहीं zaheer को भी इंडस्ट्री में लॉन्च salman khan ने ही किया। और तो और salman के जरिए ही ये दोनों मिले हैं और salman स्पेशली ये शादी अटेंड करने आए sonakshi और zaheer को आशीर्वाद देने के लिए। तो ऐसे में लोगों का मानना है कि कहीं वो वेल विशर salman ही तो नहीं।